पढ़ाई की tention हो जाएगी कम। नेहा मैम के वीडियो लेक्चर्स के संग डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट को सबसे आसानी से समझने के लिए उनके चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं उनके लेक्चर्स को सबसे पहले देखने के लिए।
Hello students, welcome back. आज हम आपके लिए ICSE physics chapter 3 pulleys में block and tackles के बारे में डिस्कशन करेंगे। अगर इस चैप्टर के पुराने टॉपिक्स आपने नहीं देखे हैं तो वो हमारे पुराने लेक्चर्स में है, प्लीज़ हमारे चैनल पे जाइए, वहाँ से लेक्चर्स देखिए, चैनल सब्सक्राइब करिए एंड लाइक करिए। चलिए अब देखते हैं कि pulley में जो block and tackle चीज़ आपको बता दी जा रही है ये क्या होती है। अब वैसे तो सुनने में ये लगता है कि ये चैप्टर का one of the toughest part है, लेकिन एक्चुअली में ये ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप ध्यान से समझ रहे हैं तो block and tackle बहुत ही ज़्यादा एक इजी टॉपिक है आपके लिए, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पे पहले तो दो वर्ड्स है, block and tackle, कि block and tackle है क्या। तो block and tackle समझने के लिए आप कोई भी एक pulley सिस्टम ले लीजिए, जैसे ये हमारा एक थ्री pulley सिस्टम है, ये फोर pulley सिस्टम है and this is the five pulley system. अब थ्री pulley सिस्टम में हमें block and tackle में समझना है तो क्या होगा, तो पहली चीज है तो देखिए कोई भी block and tackle system होगा उसमें कुछ pulleys फिक्स्ड होंगी और कुछ मूवेबल होंगी। हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि मूवेबल pulleys होती हैं और फिक्स्ड होती हैं। तो block and tackle system में कुछ फिक्स्ड pulleys हैं और कुछ मूवेबल pulley हैं। अब अगर ये थ्री pulley सिस्टम है जो आपका फर्स्ट वाला, इसके बारे में देखें तो यहाँ पे आपकी ये जो ऊपर की दो pulleys हैं, ठीक है, ये फिक्स्ड pulley है और नीचे वाली जो है वो आपकी क्या है, मूवेबल pulley है, ठीक है। कुछ बुक्स में लिखा गया है कि जो ऊपर की फिक्स्ड pulley होती है ये block होती हैं और नीचे की जो pulley जो load के साथ कनेक्ट होती है वो tackle होती है, क्योंकि load को tackle कर रही हैं वो, that's why they are known as a tackle. कुछ बुक्स कहते हैं कि ये जितनी नंबर ऑफ pulleys है दे ऑल आर block, ठीक है। और जो ये rope या जो ये string आप देख रहे हैं यहाँ पे रेड कलर की है, इस string या इस rope को tackle कहते हैं, ठीक है, because वहां पर ही effort लगाते हैं और सारा मूवमेंट हो रहा होता है, इसलिए उसको tackle कहते हैं। कोई वैसे इतना ज्यादा कंफ्यूजिंग वो नहीं है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब थ्री pulley सिस्टम समझते हैं कि थ्री pulley सिस्टम क्या है। थ्री pulley सिस्टम में अगर आप यहाँ पे देखिए तो ये एक मूवेबल pulley है और ये दोनों आपकी क्या है, फिक्स्ड pulley है, ठीक है। अब फिक्स्ड pulley पे ये देखिए, यहाँ से आपने rope को अपनी इस पे pulleys पे घुमाना चालू किया, तो ये यहाँ से गई है, इस pulley से होते हुए यहाँ, उसके बाद ऐसे और यहाँ पर आके आप उस पे effort लगा रहे हैं, ठीक है। अब जो आप ये effort लगा रहे हैं, अब अगर आप load पे, अगर आप load पे देखिए कि टोटल कितना tention लग रहा है, तो load नीचे की तरफ है, tention क्या होगा ऊपर की तरफ। तो इस load पे एक tention ये, एक tention ये और एक tention ये, कितने tention force लग रहे हैं, तीन tention force. तो load पे क्या हो गया आपका ये थ्री टी, ठीक। effort देखिए, effort आप इधर नीचे की तरफ खींच रहे हैं, ऊपर की तरफ एक tention है, तो effort पे एक tention टी, ठीक। उसके बाद mechanical advantage. अब mechanical advantage क्या होता है, आपने इसके पहले पढ़ चुके हैं कि mechanical advantage आपका होता है load अपॉन effort, ठीक। अब अगर mechanical advantage load upon effort होता है तो load पे यहाँ पे कितना force है, थ्री टी force, थ्री tention है, दैट मीन्स थ्री टी। तो load पे थ्री टी और effort क्या है टी, तो ये थ्री टी टी कैंसिल और ये कितना आ गया थ्री। अब यहाँ पे mechanical advantage थ्री आ रहा है, ठीक। तो अगर mechanical advantage is greater than one होता था तो हम स्टार्टिंग में ये चीज कर चुके हैं कि हमारी जो machine है या हमारा जो सिस्टम है वो क्या है, एक force मल्टीप्लायर है। तो यहाँ पर mechanical advantage थ्री आ रहा है, दैट्स वाई ये जो हमारी थ्री pulley सिस्टम है ये एक क्या है, force मल्टीप्लायर machine की तरह वर्क कर रही है, ठीक है। अच्छा, अब velocity ratio क्या है, velocity ratio भी यहाँ पर थ्री होगा, क्योंकि हमें पता है कि velocity ratio क्या होता है। velocity ratio होता है displacement of effort upon displacement of load, ठीक। और यहाँ पे effort का डिस्प्ले, डिस्प्लेसमेंट जो है और load का डिस्प्लेसमेंट, इन दोनों डिस्प्लेसमेंट के हिसाब से आपका velocity ratio कितना आ गया, थ्री आ गया, ठीक है। अच्छा, अब ये चीज जो है ये किस कंडीशन में हम ये वैल्यूज निकाल रहे हैं, जब जबकि हमारी machine एक ideal machine है। ideal machine कब होती है, जब हम ये कहते हैं कि हमारे सिस्टम की जो efficiency है वो कितनी है, हंड्रेड परसेंट। अगर हमारे सिस्टम की efficiency हंड्रेड परसेंट है तो हमारी जो machine होती है वो machine हमारी ideal machine है, ठीक। अब यहाँ पर अगर हमारे इस थ्री pulley सिस्टम की efficiency हंड्रेड परसेंट थी तो mechanical advantage थ्री है और velocity ratio थ्री है। अब एक चीज और हम लोगों ने पढ़ रखी है कि efficiency, velocity ratio और mechanical advantage में velocity ratio किसी भी machine का कांस्टेंट होता है। तो अगर यहाँ पर इसकी वैल्यू थ्री है तो ये फिक्स रहेगी। अब अगर आपने प्रैक्टिकल केस में कहा कि आप एक machine लेके आए थ्री pulley सिस्टम, लेकिन उसकी efficiency आपकी कितनी थी, 80% थी। अगर efficiency 80% थी तो उस pulley का, उस सिस्टम का mechanical advantage कितना होगा? तो mechanical advantage का फॉर्मूला आपको पता है क्या होता है, efficiency into velocity ratio. यहाँ पे 80% दैट मीन्स 80 अपॉन 100 इंटू velocity ratio यहाँ पे कितना है 3, ठीक। अब 0 0 ये हो गया आपका 24 अपॉन 10 दैट मीन्स 2.4। तो अगर हमारे सिस्टम की efficiency 80% है उस केस में mechanical advantage कितना हो जाएगा 2.4। ऐसा नहीं है कि वो 3 ही हमेशा बना रहेगा, वो डिपेंड करेगा कि आपने अपने सिस्टम का जो efficiency है वो कितना है, ठीक। अब ये तो एक 3 pulley system था। अब इसी तरह हम एक 4 pulley system देखते हैं। 4 pulley system में क्या है कि 2 pulleys आपकी ऊपर है, 2 नीचे हैं, ठीक। load पे जितनी pulleys हैं, ठीक है, देखिए पहली कंडीशन, या तो जो load की pulley है वो effort की pulley से कम होगी, या तो जो load पे जितनी नंबर ऑफ pulleys है वो effort की pulleys के इक्वल होंगी, ठीक है, उसके, उससे ज्यादा नहीं हो सकती, क्योंकि यहाँ पे देखिए यहाँ पे effort पे 3 pulleys है लेकिन load पे 2 ही हैं, तो या तो इक्वल होगी effort से या उससे हमेशा कम होगी, ठीक है। अगर आप 4 pulley system में देखें तो load पे भी 2 pulleys लगी हैं और effort पे भी 2 pulleys हैं। अब अगर आप load पे tention force देखोगे, load पे टोटल tention कितना लग रहा है, तो load पे tention कितना लग रहा है, देखिए ये rope यहाँ से आई है, ऐसे गई है, इससे होते हुए ये, इससे होते हुए यहाँ पर effort, ठीक। अब यहाँ पर ये rope, एक ये tention, एक ये, एक ये, ये, तो इसकी ये 4 जो आपके रोप्स के पॉइंट्स हैं इन पे tention force है, load नीचे की तरफ है इसीलिए tention ऊपर की तरफ है, तो load इज इक्वल्स टू आपका कितना आ गया 40। effort पे देखिए, effort पे तो सिर्फ एक tention force लग रहा है, तो effort क्या है आपका टी है। अब यहाँ पे mechanical advantage क्या होगा, load upon effort 40 upon T is equals to 4। Mechanical advantage 4 हो गया, velocity ratio भी 4 हो गया। Mechanical advantage का फॉर्मूला आपको पता है कि N into V R, that means efficiency into velocity ratio. ये वैल्यू हमेशा फिक्स्ड होगी किसी भी pulley की, जितनी नंबर ऑफ pulleys हैं, ठीक है। चेंज क्या होता है आपका mechanical advantage, जैसी आपकी efficiency होती है। Mechanical advantage 4 इसका कब है, जब कि हमारी efficiency 100% है। अगर efficiency 100% नहीं है तो mechanical advantage 4 से कम हो जाएगा। 4 pulley system के बारे में हम बात कर रहे थे, ठीक है।
अब इसी तरह ये आपका एक 5 pulley system है। 5 pulley system में देखिए अभी बताया कि जितने load पे pulleys हैं ये हमेशा effort के नंबर ऑफ pulleys के या तो बराबर होंगे या तो उससे कम होंगे, ठीक है। अब यहाँ पर अगर effort पे 3 pulley लगी है, यहाँ पे load पे 2 नंबर ऑफ pulleys हैं, ठीक। यहाँ पे tention देखिए तो 1 2 3 4 5, कितने tention force है, 5, तो load पे कितना हो गया 5T, effort आपका कितना है T। Mechanical advantage यहाँ से load अपॉन effort से कितना हो गया 5, ठीक, और velocity ratio भी 5। कब, जबकि ये आइडियल कंडीशन है, efficiency 100% है। बार बार मैं यही चीज बता रही हूँ, अगर कभी भी efficiency 100 नहीं है तो हम नहीं कह सकते कि किसी भी सिस्टम का mechanical advantage इतना ही है, वो हमेशा डिपेंड करता है उसकी efficiency पे, ठीक है। तो ये बच्चों block and tackles में आपका 3 pulley, 4 pulley और 5 pulley system था। आप चाहिए तो इसको नोट कर लीजिए। चलिए बच्चों नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं कि अभी तक हम लोगों ने इसके पहले जो आपको block and tackle बताया उसमें हम लोगों ने कहा कि जो हमारे पास pulley है, ठीक है, हम उसके वेट को नेग्लिजिबल मान रहे हैं, मतलब हम ये कह रहे हैं कि pulley का अपना कोई वेट ही नहीं है, ठीक। स्टार्टिंग में आपको ये बात बता दी गई थी कि mechanical advantage is equals to velocity, आपका mechanical advantage load upon effort है। अब अगर load अपॉन effort है तो वहां पे जो आप load लगाते हैं सिर्फ उसी की वेट के बारे में बात की जाती है, ठीक है। वहां पर कह दिया गया था कि ना तो pulley का अपना कोई वेट है, ना तो rope का कोई अपना वेट है, और ना ही pulley और rope के बीच में कोई भी फ्रैक्शनल force है। वो आइडियल कंडीशंस थी जब हम लोगों ने डिस्कस किया था कि mechanical advantage is equals to load upon effort, ठीक। लेकिन अगर हम ये कहें, अगर हम बहुत ही प्रैक्टिकल वे में बात करें तो ये हो-, बात होती है कि effect of weight of pulley on mechanical advantage, velocity ratio and efficiency. अब अगर हम pulley के वेट को भी कंसीडर करें, अगर हम ये माने कि हम pulley का, pulley जो हमारा लोअर पार्ट है उसमें जितना वेट है उस वेट को भी कंसीडर करें, तो आपके mechanical advantage, velocity ratio और efficiency में क्या-क्या चेंजेस आ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं, तो कंसीडर करते हैं अ सिस्टम जहाँ पे एन नंबर ऑफ pulleys हैं, maybe it is 2, 3, 4 and 5 कुछ भी हैं, तो एक सिस्टम है जहाँ पे एन नंबर ऑफ pulleys हैं, ठीक। अब डब्लू वेट है, जो लोअर पार्ट में जितनी pulleys हैं उनका अपना भी जो वेट है वो डब्लू है, ठीक है। तो effort पे तो आपके पास क्या होगा, effort आपका जो चल रहा है tention वही चलेगा, effort से कोई मतलब नहीं है।
अब यहाँ पे जो load है, ठीक है, load के साथ साथ आप भाई नॉर्मली load क्या होता था, number of pulleys into tention force. भाई जितनी नंबर ऑफ pulleys लगाते थे इनटू tention force, अगर 3 pulley लगाते थे तो हम कहते थे कि effort तो हमारा टी है और load हमारा थ्री टी है। अगर 4 pulley लगाते थे तो effort आपका टी होता था, लेकिन load आपका क्या होता था, फोर टी होता था। तो उसी हिसाब से यहाँ पे जितने नंबर ऑफ आपके pulleys हैं उनका एन इंटू टी, लेकिन यहाँ पे जो load है वो अपने जो pulley के वेट के बराबर है, तो L plus W is equals to N into T करेंगे, ठीक है। तो L plus W is equals to N into T. Now L is equals to यहाँ से क्या हो जाएगा, एन टी माइनस डब्ल्यू, ठीक। अब mechanical advantage का formula load upon effort ideal condition में, जबकि हम pulley का वेट नहीं ले रहे थे, लेकिन यहाँ पे mechanical advantage क्या हो जाएगा, load अपॉन effort, तो load की value N T minus W upon E, ठीक। अब अभी आपने यहाँ देखा कि E is equals to T, मतलब effort is equal to tension force, तो E is equals to T, यहाँ पर आपको यही चीज पता है। तो mechanical advantage N T, T की जगह आपने क्या सब्सटीट्यूट कर दिया, E, तो N into E minus W upon E. Mechanical advantage is equals to N E upon E minus W upon E. यहाँ से ई ई कैंसिल, तो mechanical advantage N minus W upon E. तो जब हम pulley के वेट को भी कंसीडर करेंगे तो हमारा mechanical advantage आएगा N minus W by E, ठीक है। इसके बाद velocity ratio तो नंबर ऑफ pulleys पे डिपेंड करता है। यहाँ पर velocity ratio कांस्टेंट होता है, उसका कोई इफेक्ट नहीं होता उस पर किसी भी चीज का, तो यहाँ पे वो क्या है, एन के बराबर है। जितनी नंबर ऑफ pulleys है किसी सिस्टम में उतना ही उसका क्या है, velocity ratio. अब बात करते हैं कि efficiency का में क्या चेंजेस आ जाता है। अब अगर efficiency की बात करेंगे तो efficiency क्या होती है, mechanical advantage upon velocity ratio. Mechanical advantage क्या है, अभी आपने यहाँ देखा N minus W upon E, ठीक। तो N minus W upon E upon velocity ratio, N हमेशा कांस्टेंट रहेगा, नंबर ऑफ pulleys पे डिपेंड करेगा, तो यहाँ पर आपने एन लिख दिया। अब efficiency क्या हो गई, यहाँ पे E L C M, this is N E minus W upon E upon N. यहाँ से ई नीचे आ गया, ये बन गया N E minus W upon N E, N E upon N E minus W upon N E, N E N E cancel, तो 1 minus W upon N E. तो efficiency यहाँ से हो गई आपकी 1 माइनस W upon N E, ठीक है। ये efficiency या mechanical advantage या velocity ratio जो तीनों चीजें बताई हैं, ये आपकी किस कंडीशन में है, जब हम pulley के वेट को भी कंसीडर कर रहे हैं, उस कंडीशन में हमारी ये सारी चीजें हैं, ठीक है। अब आप चाहिए तो ये नोट कर लीजिए।
चलिए बच्चों क्वेश्चंस देखते हैं कुछ। अब यहाँ पर pulley का जो हम पहला एक क्वेश्चन देख रहे हैं वो है कि a pulley system with a velocity ratio of 4, ठीक है, यहाँ पे velocity ratio क्या दे रखा है, velocity ratio आपका दे रखा है 4, is used to lift a load of 150 kilogram force. तो load यहाँ पर कितना दे रखा है आपका, load यहाँ पे दे रखा है हमारा 150 किलोग्राम force, ठीक है, through a vertical height of 20 metre. तो अगर load की वर्टिकल हाइट दे रखी है, इसका मतलब हमें डिस्टेंस ऑफ load दे रखा है। तो यहाँ पे डिस्टेंस ऑफ load कितना है, यहाँ पे हमारा डिस्टेंस ऑफ load है आपका 20 metre. The effort required is 50 kilogram force, ठीक है, effort required it is 50 kilogram force in downward direction. Effort required मतलब यहाँ पर effort कितना दे रखा है आपका 50 किलोग्राम force, ठीक है, ये आपको दे रखा है, velocity ratio दे रखा है, load और effort दे रखे हैं, डिस्टेंस ऑफ load दे रखा है, ठीक है। ध्यान से देखिए, इतनी चीजें गिवन है। अब पहली चीज क्या कैलकुलेट करने के लिए कह रहा है, कह रहा है the distance move by the effort. Distance move by the effort निकालना है, मतलब हमें डीई निकालना है। अब आपको याद होगा कि आपका velocity ratio के लिए फॉर्मूला क्या होता था, पहले वाले को सॉल्व करेंगे जिसमें हम कहेंगे velocity ratio आपका क्या होता था, distance move by effort upon distance move by load, ठीक। यहाँ पे velocity ratio कितना दे रखा है, 4 दे रखा है, तो इसको सॉल्व करेंगे तो 4 इज इक्वल्स टू हमें डीई निकालना है, हमें डीएल दे रखा है 20, तो यहाँ से डीई आपका कितना आ जाएगा, डीई आ जाएगा आपका, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना आ गया 80 मीटर। तो डिस्टेंस ऑफ effort आपका कितना आ गया 80 मीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्या कह रहे हैं निकालने के लिए, the work done by the effort. Work done by the effort, work done क्या होता है, effort into distance of effort. अब यहाँ पे आपका effort कितना है, 50 किलोग्राम force, ठीक है। अगर 50 किलोग्राम force आपको गिवन है यहाँ पर, तो यहाँ पर इसको पहले किसमें वर्क डन निकालना है, तो इसका मतलब हमें आप जूल में आंसर चाहिए तो हमें वर्क को न्यूटन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे अगर आपको दे नहीं रखा है तो हम इमेजिन कर लेते हैं कि अगर जी की वैल्यू कितनी है, 10 है, ठीक है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। तो अगर जी की वैल्यू 10 है तो यहाँ पे सेकंड केस में देखिए वर्क डन निकालना है, तो effort कितना हो जाएगा, 50 into 10 is equals to 500 newton, ठीक। और वर्क डन हो जाएगा effort into distance of effort. Effort कितना है 500, डिस्टेंस ऑफ effort कितना था 80, आपका कितना आ गया 4000 जूल। तो वर्क डन आपका कितना आ गया सॉरी 40,000 जूल। ठीक है, यहाँ से आप कह सकते हैं कि आपका वर्क डन आ गया 40,000 जूल। ठीक, अब आपको नेक्स्ट देखिए क्या निकालना है। नेक्स्ट आपको फाइंड आउट करना है mechanical advantage. अब अगर आपको mechanical advantage निकालना है तो mechanical advantage का आपको फॉर्मूला पता है, load अपॉन effort. Load यहाँ पे कितना था 150, effort कितना है 50, तो ये जीरो जीरो कैंसिल कितना आ गया 3। mechanical advantage इस pulley वाले सिस्टम का आ गया आपका 3। नेक्स्ट आपको क्या फाइंड करना है, efficiency of the pulley system. अब efficiency आपकी क्या होती थी, होती थी mechanical advantage upon velocity ratio into 100। Mechanical advantage 3, velocity ratio 4 into 100, कितना आ गया ये आपका 75%। तो इस सिस्टम की आपकी efficiency कितनी आ गई 75%। क्लियर है। चलिए अब एक और क्वेश्चन है वो देखते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि a block and tackle has two pulley in each block, ठीक, that means दो फिक्स pulley और दो मूवेबल pulley, ठीक है, with the tackle ties to the hook of to of the lower block and effort being applied upward. अब यहाँ पे जो हम लोग block and tackle system पढ़ते थे, अगर आपने वही सोच के चार pulley का सिस्टम यहाँ पे बना दिया तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पे effort नीचे की तरफ लगाते थे, यहाँ पे क्वेश्चन में ट्विस्ट है, effort कहाँ पे लगा रहे हैं, ऊपर की तरफ लगा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि देखिए क्या कह रहा है, बीइंग अप्लाइड अपवर्ड्स, यहाँ पे effort अपवर्ड लग रहा है, ठीक है। नॉर्मली बच्चे कहेंगे कि 4 pulley का सिस्टम है और जहाँ mechanical advantage आया हमने तुरंत लिख दिया कि 4 आ गया, नहीं, यहाँ पे effort कहाँ लग रहा है, अपवर्ड लग रहा है। अब कह रहे हैं draw a neat diagram to show this arrangement. अगर एक नीट डायग्राम हमें शो करना है इस अरेंजमेंट के लिए, ठीक है, और तब हमें mechanical advantage फाइंड आउट करना है। तो आइए इसका डायग्राम देखते हैं। देखिए चार pulley का सिस्टम है, ठीक है, तो चार pulley का सिस्टम आप पहले बनाइए। आपकी एक pulley ये, एक pulley ये, उसके बाद एक pulley ये, और ये हो गई आपकी फोर्थ pulley. यहाँ पे load कनेक्ट है आपका, ठीक, दिस इज load. चलिए अब देखते हैं कि कैसे आपका कनेक्शन है, कैसे कनेक्टिविटी हो रही है। अब ये यहाँ से गया, ठीक, यहाँ आया, ये इस पे आया, यहाँ आया, इससे आया, ये आया, और ध्यान से देखिए अपवर्ड्स लग रहा है effort. effort कहाँ लग रहा है? अपवर्ड लग रहा है, ठीक है। अच्छा, अब tention की बात करते हैं। अगर हम लोग tention की बात करें तो देखते हैं, एक यहाँ पे, ठीक, एक tention force यहाँ पे, एक tention force आपका यहाँ पे, ठीक है, एक tention force आपका यहाँ पे, उसके बाद एक tention force आपका यहाँ पे। कितने हो गए? एक, दो, तीन, चार। और एक tention आपका यहाँ पे भी तो रहेगा, यहाँ पे भी रहेगा ना। ये तो है नहीं कि हमने effort को इधर से घुमा के डाला हो। अब यहाँ पे effort के लिए तो tention कितना है? टी है। अगर आप effort के लिए tention देखिए तो टी है, लेकिन load के लिए tention देखिए तो कितने टीज हैं? वन, टू, थ्री, फोर, फाइव। तो यहाँ पे effort कितना है? फाइव टी है, ठीक। तो अब mechanical advantage यहाँ पे क्या हो गया? Load upon effort, that means five T upon T. तो mechanical advantage यहाँ पर आ गया फाइव, ठीक। इस क्वेश्चन में mechanical advantage फाइव आ गया। ट्विस्टेड क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा। उसके बाद कह रहे थे if a load moves up a distance x, अगर load एक डिस्टेंस x को मूव कर रहा है, ठीक, what distance will the will free end of the string moves. अब इसकी फ्री एंड कितना मूव करेगी, मतलब effort वाली एंड आपकी कितना मूव करेगी। अगर ये x कर रहा है तो ये इतना x, ये x, ये x, ये, ये, मतलब जो पांच tention आप जहां देख रहे हैं वो सब मूव करेंगे ना फाइव एक्स की तरफ। तो अगर ये x मूव कर रहा है तो free end of string move कितना हो जाएगा? सेकेंड पार्ट आपका इसका आप लिखो, ये आपका फर्स्ट पार्ट, सेकेंड पार्ट आप लिखेंगे कि free end of string move is equals to five x, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस आपको बताए गए हैं, आगे भी आपको इसके रिगार्डिंग क्वेश्चंस बताए जाएंगे आगे के लेक्चर्स में, ठीक है। ये हमारा block and tackles के लिए उसका पूरी समरी और कुछ न्यूमेरिकल्स थे, आगे की चीजें अभी आगे के लेक्चर्स में डिस्कस की जाएंगी। तब तक बच्चों हमारे चैनल्स को देखते रहिए, चैनल सब्सक्राइब करिए, वीडियो लाइक करिए। Stay tune, stay safe and stay connected. Thank you.